गुड मॉर्णिंग इस्टूडेंट्स मैं सुमन यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में आपका एक बार फिर से स्वागत करते हूँ आज हम इस वीडियो में प्राचीन कारी निस्थलों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे तो कई बार क्यूसन पूस लेते हैं एक्जाम में किसी भी इस्थल के सम्द्धित तो यहां पर हमने इंपोर्टेंट इस्थलों के बारे में क्लेक्शन क्लेक्ट किया है जो आप लोगों की एक्जाम में बहुत ही साता करेगा ठिक है तो देखेगा प्राचीन कालिन स्थलों में त्रीपूरी हलेवीड जिसे होसल भी कहा गया था और हस्तिनापूर ठिक है और यदि आप लोगों ने हमारे यूटूब चैनल इंडिया उल्डेज को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको इधियास प्राचीन कालिन स्थलों सबसे पहले त्रीपूरी मद्य परदेश के जबलपूर से पस्सिम की और साथ मिल दूरी परिस्तित वर्तमान तेवर ग्राम ही प्राचीन समय का त्रीपूरी नगर था इस नगर का उलेक महा भारत में भी मिलता है यहां के राजा अमितोजस पर सह देव के विजे का उलेक मिलता है पूरान भी इस नगर का उलेक करते हैं इस नगर को विशेश परसिधी कल्चूरी वन्स अर्थार 845 से 1070 इस्वी के समय में मिली थी उन्होंने यहां अपने राज़दानी बसाई थी कल्चूरी सासन में इस नगर का चहू मुखे विकास तथा इसे भौनों, मंदीरों, एम मूर्तियों से सजाया गया यहां के खंडरों से कई मूर्तियां मिली हैं जिन से त्रीपूरे स्वर महादेव की मूर्ति उलेखनी है एक गज लक्समी की मूर्ति तथा कई शैव मंदीरों के अवसेस भी मिलते हैं यहां से प्राप्तिसमा भार्थिय संग्रार्ले कल्यक्ट्ता में सुरक्षित किया गया है अब अगला स्थलाथ हेलेविड जी से होईसल भी का गया है होईसल वंस की राजदल का आधुनिक नाम हैलेवीड है जो कर्नाटक राजे में बेलूर के पास इस्तित है इसे पूरम में दौर्समू राजदल रहा है होईसल राजों ने यहां 1149 इस्वी से लेकर 1349 इस्वी तक राजे किया था उन्होंने यहां कई मंदिरों का निर्मान करवाया था उनके द्वारा बनवाया गया होईसलेस्वर का मंदिर सरवादिक परसिद है के दारेस्वर मंदिर भी यहीं बना हुआ है मंदिर की द मंदिर का निर्मान विषणू वर्धन ने करवाया था होज़लेसवर् मंदिर के अलवा हलेवीड से कई जैन मंदिर भी प्राप्त हुए हैं इनमें पाश् Bashnaath का मंदिर उलेगनिये हैं जिसमें उनकी 14 फिट उची पर्तिमा रखी गई है दो अन्य मंदिरों से रिसब देव तता सांतिनात की पर्तिमाएं भी मिली है भर्तमान हलेविडू अर्थात हलेविड का अर्थ है नस्ट शहर इस सहर को बहमनी समराजी द्वारा दो बार नस्ट किया गया था हलेविड को भारतिय मंदिर और सिल्फ कला का दर्शन कराने वाले स्थान के रूप में जना जाता है इसकी रातानी जन अनुयाई नृपा कामा ने की थी होई सलसा से कला और सिल्फ के सरंग सकते बेलूर और हलेविड में इन्होंने भवे मंदिरों का निर्मान कराया था महाभारत काल का ये परसिद नगर मेरट से 22 मिल उत्तरपूरव गंगा नदी की प्राचीन धारा के तटपर बसा हुआ है महाभारत यूद के बाद इस नगर का गोरव समाप्त हो गया तथा ये है गंगा नदी के परवा में विलिन हो गया विश्णों पुरान से पता चलता है कि हस्तिनापूर के गंगा में प्रवाइद हो जाने पर राजा निचक्सू जो जनमजे का वंसस्था ने अपने राजधानी कोसांबी में इस्थानांतरित किया था महाभारत काल में हस्तिनापूर कूरूवंस के राजधानी थी हस्तिनापूर को सास्तरों में गजपूर, हस्तिनापूर, नागपूर, असंदीवत, ब्रहमस्थल, सान्थी नगर, और कुंजरपूर आदी के रूप में जनन जता है समराट असोग के पोत्र राजा संप्रती ने यहां अपने समराजे के दोरान कई मंदिरों का निर्मान किया है प्राचीर मंदिर और इस्तूप आज यहां नहीं है हस्तिनापुर को पुरातातिक मानचितर पर रखने का स्रेय बीबी लाल को है जिन्होंने भारतिय पुरातत्त्य सर्वेंक्षन विभाग की ओर से 1950 से लेकर 1952 इस्वी तक यहां पर उत्खरन कारिये करवाया था यहां खुदाई से 5 संस्कृतियों के अफसेस प्रकास में आये हैं जिने गैरिक, चित्री धूसर, उत्री, काली, चमगीली, अर्थात, एन बीपी तथा उत्तर एन बीपी संस्कृति कहा जाता है यहां की पांचवें संस्कृति मध्यकाल की है, सबी से सम्बंदित मिट्टी के बर्तन खुदाई से प्राप्ते होते हैं गैरिक संस्कृति, जो पर्थम संस्कृति के इस्थर से केवल कुछ पात्र खंड़ी मिले हैं, जो गेरुए रंग से पूते हुए हैं भवन निर्मान का कोई साक्षे नहीं मिलता है दूसरे सेंसकर्ती अर्थाथ चित्रित दूसर सेंसकर्ती से बर्तन प्राप्त होते हैं इनमें स्लेटी रंकी थालियां, कटोरे, घड़े, मटके, नान, आदी हैं बर्तनों के उपर चित्र कारियां भी मिलती हैं, इस इस्तर से भवन निर्मान के साख से प्राप्त हुए हैं पता चलता है कि भवन निर्मान में मिट्टी तथा बांस बली का प्रियोग होता था लोग क्रेशिक तथा पसुपालन से परिचित थे, खुदाई में गाई, बैल, भेड, बकरी, घोडे, अधी पसुओं की हड़ियां तथा चावल के दाने प्राप्ते होते हैं कुछ हड़ियों पर काटे जाने के चिन भी हैं, तथा कुछ जलने से काली भी पड़ गई हैं, हर इनके सिंगों के अवसेश भी मिलते हैं, संभवता इनका शिकार किया जाता था अबूस्नों में मन के तथा काच की चूड़ियां मिलती हैं अन्य उपकुणों में चाकू, कील, तीर, भाला, हसिया, कुदाल, चिम्टा, आदि का उले किया जा सकता हैं तीसरी सेंस करती एन बीपी के निवासी काले चमकीले भांडों का प्रियोग करते थे, तथा पक्की इंटों से बने भावनों में निवास करते थे उनकी सब्वेता पूर्व वर्ती यूगों की अपैक्षया अधिक विक्षित थी, गंदे पानी को बाहर निकारने के लिए नालियों की भी व्यवस्ता की गई थी इन्हें विशेश परकार की इंटों से बनाया जाता था, वे तामबे तथा लोहे के उपकरणों का भी प्रियोग करते थे खुदाई में इन धातों के उपकरण प्राप्त होते हैं, इस काल तक नगरिय जीमन का प्रारम हो चुका था इस स्तर के उपरी भाग से जन्ने के अवसेश मिलते हैं, इससे अनुमान किया जा सकता है कि हस्तिरापूर के इस स्तर्व का विनाज अगनी कांड में हुआ, चोथे सासकर्तिक इस तर अर्थात उत्तर एन बीपी यहां से कई परकार के मृत भांड प्राप्त हुए हैं, यह लाल रंग के हैं, जिन पर कहीं कहीं काले रंग से चित्रकारी भी की गई है, स्वास्तिक त्रीरतने, मीन, फूल पतियों, आदी के आकारों के ठपपे भी पात्तरों पर लगाए गए हैं, मकानों के निर्मान में पक्की इंटों का प्रियोग किया गया है, साथी साथ सुंग काल से लेकर गुप्त काल तक की मिटी तथा पत्थर की परतिमाएं भी मिलती हैं, सुंग कालिन परतिमाओं में एक इस्तरी की मूर्ती अत्यन सज्जी में आकर सक है, उसके हातों, चेहरे, आखों, केशों, आद मतों के नाम भी उत्किन हैं मतुरा के दत्वनसी रासास को कुसान राजों तथा योधेओं के सिक्के भी यहां से मिलते हैं बीबी लाल का नुमान है कि हस्तिनापूर की प्राचींतम गेरिक सेंस्कृति का समय इस्चा पूर्वे 1200 के पहले का है सिक्कों के आधार पर यहां की चतूर्थ संसकृति का समय इस्चा पूर्वे 200 से 300 इस्वी तक निर्दारित किया गया है चतूर्थ काल के बाद लगबग 8 सताब्दियों तक हस्तिनापूर में आवास के साक्षें नहीं मिलते जब यहां पांचवी बार बसाई गई तो सब कुछ परिवर्तित हो चुका थ इस तर से दिली सर्पनत के सुल्तान बल्बन का एक सिका मिलता है जिसके आधार पर इसे मध्यकालीन मना जाता है मकान पक्की इंटों के बनते थे इसकाल के कचित मृद भांड विश्यस रूप से उलेकने हैं पारवती तथा रिशब देव की प्रस्तर परतिमाएं भी प्र डॉक्टर लाल ने हस्तिनापूर के अंतिम सेंसकर्ति का समय 1200 से 1500 इस्वी के 20 निर्दारित किया है 15 तापदी के बाद से हैं मानव आवास के साख से नहीं मिलते हैं इस प्रकार इस परश्ट होता है कि हस्तिनापूर में लंबे समय तक मानव आवास विद्देमान रहा जैन गरंतों में भी हस्तिनापूर को महत्वय दिया गया है इसका समन्त कई तिर्थंकरों जैसे कि सांती, कुंतु, अर्नात, आदी से बनाया गया है अर्थात बताया गया है अतहे ये स्थान जैनियों का तिर्थिस्तल माना जने लगा तो देखिएगा इस वीडियो में हमने जिन स्थलों के बारे में पढ़ा वो एक्जाम की दर्स्टी से बहुत महत्व पुन है अताय वीडियो को बार बार देखें और इसी प्रकार बने रहें यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज पे